नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम शुरू करते हैं कक्षा सातवीं विज्ञान का दूसरा पाठ, जिसका नाम है प्राणियों में पोषण। पोषण कैसे होता है प्राणियों में, क्या-क्या क्रियाएं रहती हैं पोषण की, वो सभी इस पाठ के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं। तो पहला प्रश्न देखिए क्या है, उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है मानव पाचन के मुख्य चरण खाली स्थान हैं। मानव पाचन के मुख्य चरण क्या-क्या हैं? सबसे पहला चरण है अंतःग्रहण, उसके बाद पाचन, फिर अवशोषण, फिर स्वांगीकरण और उसके बाद निष्कासन। अंतःग्रहण का मतलब होता है भोजन को शरीर के अंदर ग्रहण करना। भोजन ग्रहण करने के बाद उसका क्या किया जाता है? पाचन किया जाता है, शरीर में वो पचाया जाता है। अब पचा हुआ भोजन का क्या हो जाता है? अवशोषण हो जाता है। पचा हुआ जो भोजन है वो अवशोषित होकर हमारे शरीर में चला जाता है और जो अवशोषित भोजन है जो शरीर में चला जाता है उससे फिर हमें क्या मिलती है? ऊर्जा मिलती है और इसको क्या बोलते हैं? स्वांगीकरण। ये स्वांगीकरण आएगा यहाँ पर, स्वांगीकरण। अब जो अपचित भोजन पीछे बच जाता है, जो बिना पचा हुआ भोजन है, उसको बाहर निकाला जाता है, उस प्रक्रिया को बोलते हैं निष्कासन। उस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? निष्कासन। तो ये सभी क्रियाएं आपको याद रखनी है जो पाचन के अंदर होती हैं। सबसे पहले अंतःग्रहण, फिर पाचन, फिर अवशोषण, स्वांगीकरण और उसके बाद निष्कासन। ये पाचन की मुख्य क्रियाएं हैं, मुख्य चरण हैं जो आपको याद रखने हैं। दूसरा खाली स्थान देखिए, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? लीवर है। लीवर को हिंदी में क्या बोलते हैं? यकृत बोलते हैं। क्या बोलते हैं? यकृत। तो यकृत हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ये आपको याद रखना है। तीसरा खाली स्थान क्या है? आमाशय में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। आमाशय में एक तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निकलता है एवं खाली स्थान का स्राव होता है जो भोजन पर क्रिया करते हैं। दूसरा होता है आमाशयी रस। एक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और आमाशयी रस, आमाशयी रस भी आप इसको बोल सकते हैं। आमाशयी रस और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल ये भोजन का क्या करते हैं? पाचन करते हैं, भोजन पर क्रिया करते हैं। अगला है क्षुद्रांत्र की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान अनेक प्रवर्धक होते हैं जो खाली स्थान कहलाते हैं। क्षुद्रांत्र क्या होती है? क्षुद्रांत्र होती है बेटा छोटी आंत, और छोटी आंत की जो अंदर वाली भित्ति है उसमें अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जो दीर्घरोम कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? दीर्घरोम कहलाती हैं। तो इसमें क्या आ जाएगा? इसमें दीर्घरोम आ जाएगा। ठीक है, ये आपको याद कर लेना है।
अगला देखिए, अमीबा अपने भोजन का पाचन खालिस्तान में करता है। अमीबा की कोई निश्चित संरचना नहीं होती है। अमीबा में अनेक खाली जगह होती हैं जहाँ पर भोजन होता है और उसे बोलते हैं खाद्यदानी। क्या बोलते हैं? खाद्यदानी। तो अमीबा जो है अपने भोजन का पाचन कहाँ करता है? अमीबा अपने भोजन का पाचन खाद्यदानी के अंदर करता है। ठीक है, ये आपको याद रख लेना है। अब दूसरा प्रश्न पर चलते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है? सत्य एवं असत्य कथनों को चिन्हित कीजिए। मंड का पाचन आमाशय से प्रारंभ होता है, बिल्कुल गलत। अब भोजन का पाचन कहाँ से शुरू होता है? मुख से शुरू होता है, तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। आमाशय से शुरू नहीं होता है बल्कि मुख से शुरू होता है। दूसरे पर चलते हैं। जीभ लाला ग्रंथि को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है। जीभ जो है, जो लार निकलती है, लार कहाँ से निकलती है? लाला ग्रंथि से निकलती है। जीभ लाला ग्रंथि से निकलने वाली लार को भोजन के साथ मिलाने में सहायता करती है, बिल्कुल सही बात है। जीभ भोजन को लार के साथ मिला देती है। तीसरा देखिए, पित्ताशय में रस अस्थायी रूप से भंडारित होता है। पित्ताशय में पीत रस इकट्ठा होता है। पीत रस जो यकृत से निकलता है, पीत रस वो पिथा, पित्ताशय में भंडारित होता है, ये बिल्कुल सही है। चौथा देखिए, इसके अंदर रूमिनेंट निगली हुई घास को अपने मुख में वापस लाकर धीरे धीरे चबाते हैं। अब सबसे पहले रूमिनेंट क्या होते हैं? रूमिनेंट उन पशुओं को कहते हैं जो एक बार एक बार में ही पूरे घास को निगल कर और फिर आराम से बैठकर धीरे धीरे चबाते रहते हैं, यानी जो जुगाली करते हैं, जो जुगाली करते हैं, जैसे गाय है, भैंस है, ये पूरे घास को खाकर और फिर आराम से बैठकर जुगाली करती है, यानी अपने घास को अपने मुख में अपने पेट से वापस लाती है और धीरे धीरे चबाती रहते हैं। तो इस प्रकार के पशुओं को रूमिनेंट कहते हैं और ये बिल्कुल सही है। तो ये आप देख भी सकते हैं, पहला असत्य और फिर तीनों सत्य हैं। इस प्रकार आप अपनी बुक के अंदर ये कर सकते हैं और याद कर सकते हैं। अगला देखिए, सही विकल्प चुनना है। वसा का पूर्ण रूपेण पाचन किस अंग में होता है? वसा का जो पूर्ण पाचन होता है वो छोटी आंत के अंदर होता है, क्षुद्रांत्र के अंदर। ये बिल्कुल सही जवाब है। आमाशय में नहीं होता है, मुख में भी नहीं होता है। यहाँ पर पूर्ण रूपेण पाचन बोल रखा है कि पूर्ण पाचन कहाँ हो जाता है, तो पूर्ण पाचन छोटी आंत या क्षुद्रांत्र के अंदर वसा का पूर्ण पाचन हो जाता है। ये इसका बिल्कुल सही जवाब है। कई किताबों में ये गलत भी दिया हुआ है। जल का अवशोषण मुख्यतः किस अंग द्वारा होता है? जल जो है शरीर में अवशोषित किस अंग द्वारा होता है? इसके अंदर आ जाएगा चार वाला बृहदांतर, बड़ी आंत। क्या आ जाएगा? बड़ी आंत जो है, बड़ी आंत बृहदांतर कहलाती है और इस बड़ी आंत के अंदर जल का अवशोषण पूरा होता है। ये सही उत्तर आ जाएगा इसमें। <clears throat> उसके बाद अगले प्रश्न पर चलते हैं। कॉलम ए में दिए गए कथनों का मिलान बी से करना है। अब आगे सही मिलान करने हैं आपको। खाद्य घटक, खाद्य घटक कौन से हैं? इसमें देखिए खाद्य घटक हैं पाचन के उत्पाद, जो भोजन के घटक होते हैं ना, जैसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, ये किसके उत्पाद हैं? भोजन पचने के बाद हमें वहाँ से मिलते हैं, ये पाचन के उत्पाद हैं। कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट जो है, कार्बोहाइड्रेट किसमें बदल जाता है? कार्बोहाइड्रेट शर्करा में बदल जाता है। प्रोटीन किसमें बदलता है? प्रोटीन अमीनो अम्ल में बदल जाता है। ये भोजन, ये जो खाद्य घटक कार्बोहाइड्रेट है, ये पाचित होकर शर्करा में बदल जाएगा। प्रोटीन एक खाद्य घटक है जो पाचित होकर अमीनो अम्ल में बदल जाएगा। वसा का पाचन होकर वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदल जाएगा। तो ये आपको सही मिलान याद रखने हैं। कार्बोहाइड्रेट शर्करा में बदलता है, प्रोटीन, प्रोटीन अमीनो अम्ल में बदलता है और वसा, वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदलता है। यहाँ पर ये ग्लिसरॉल आएगा, ठीक है, ये आपको याद रख लेने हैं। तो इनके उत्तर आप देख देख सकते हैं, शर्करा, अमीनो अम्ल और वसा अम्ल और ग्लिसरॉल बिल्कुल सही हैं, जो आपको याद कर लेने हैं। चलिए पांचवें प्रश्न पर हम चलते हैं। पांचवा प्रश्न क्या है? दृग्रोम क्या हैं, ये कहाँ पाए जाते हैं एवं उनके कार्य लिखो। दृग्रोम हमने पहले ही पढ़ लिए, अंगुली के समान छोटे छोटे प्रवर्धक हैं जो छोटी आंत जिसे क्षुद्रांत्र बोलते हैं उसकी आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जिन्हें दृग्रोम अथवा रसांकुर कहते हैं। तो ये आपको याद रखना है। क्या है इसका उत्तर देखिए, क्षुद्रांत्र की आंतरिक भित्ति पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जिन्हें दृग्रोम अथवा रसांकुर कहते हैं। उंगली जैसी उभरी हुई संरचनाएं जो छोटी आंत के अंदर होती हैं, यानी आंतरिक भित्ति में होती हैं, ठीक है। इन संरचनाओं को क्या बोलते हैं? दृग्रोम कहते हैं। इनका क्या कार्य है अब देखते हैं इनके कार्य। हमने पढ़ लिया दीर्घरोम क्या होते हैं, अंगुली के समान संरचनाएं होती हैं। ये कहाँ पाई जाती हैं ये भी हमने पढ़ लिया, ये क्षुद्रांत्र में पाई जाती हैं छोटी आंत में। इनके कार्य क्या है? ये पचे हुए भोजन के अवशोषण के लिए सतह क्षेत्र को बढ़ाते हैं। जो पचा हुआ भोजन है उसके लिए ज़्यादा क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है, ज़्यादा क्षेत्र की आवश्यकता होती है, तो उस क्षेत्र को बढ़ाने का काम करती हैं।
दृंगरोम के अंदर मौजूद रक्त वाहिकाएं, दीर्घरोम के अंदर क्या होती हैं? रक्त वाहिकाएं होती हैं जो पचे हुए भोजन से पोषक तत्वों को सोख लेती हैं, अवशोषित कर लेती हैं। तो इसे कार्य भी आपको याद हो गए। दीर्घरोम क्या काम करते हैं? पचे हुए भोजन के अवशोषण में सहायक हैं। दीर्घरोम के अंदर रक्त वाहिकाएं होती हैं जो पचे हुए भोजन का अवशोषण करती हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। छह का प्रश्न देखिए, पीत कहाँ निर्मित होता है? ये भोजन के किस घटक के पाचन में सहायता करता है? पीत लीवर, लीवर या हम इसको बोलते हैं यकृत, यकृत या लीवर जो है वो पीत रस को स्रावित करता है और ये स्रावित करना होता है छोड़ देना, ठीक है। लीवर पीत रस छोड़ता है और वो पीत रस कहाँ इकट्ठा हो जाएगा? पित्ताशय में जमा हो जाएगा, पित्ताशय के अंदर भंडारित हो जाएगा, इकट्ठा हो जाएगा। और इस पीत का मुख्य पाचन क्या है? किस भोजन के किस घटक का पाचन करता है ये? ये वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। पीत यकृत या लीवर छोड़ता है जो पित्ताशय में इकट्ठा होता है और ये वसा के पाचन में सहायक है। ये आपको याद रख लेना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। उस कार्बोहाइड्रेट का नाम लिखिए जिसका पाचन रूमिनेंट द्वारा किया जाता है परंतु मानव द्वारा नहीं। रूमिनेंट कौन से होते हैं? जुगाली करने वाले, जैसे गायें भैंस हैं, जो एक बार में भोजन को खा लेते हैं और आराम से बैठ के उसको जुगाली करते रहते हैं, अपने पेट से भोजन को वापस लाकर मुख में चबाते रहते हैं, उन्हें रूमिनेंट बोलते हैं। तो वह कौन सा कार्बोहाइड्रेट है जो सिर्फ पशु पचा सकते हैं, मनुष्य नहीं पचा सकता? उसका नाम है सेलुलोस। क्या है? सेलुलोस। सेलुलोस जो है वो हरी हरे जो पत्ते होते हैं, पशु जो होते हैं ना, वो हरे पत्तों को सीधे खा जाते हैं, लेकिन मनुष्य इनको नहीं खाता है सीधे तौर पर, क्योंकि मनुष्य में सेलुलोस का पाचन नहीं होता है। सेलुलोस हरी पत्तियों में या हरे घास में पाया जाता है, जिसका पाचन सिर्फ और सिर्फ रूमिनेंट द्वारा होता है, मनुष्य द्वारा नहीं होता है। तो इसका उत्तर याद रखना है सेलुलोस। अगले प्रश्न पर चलते हैं हम, इसको आगे और पढ़ लेंगे आप। रूमिनेंट में क्षुद्रांत्र और बृहदांत्र के बीच एक बड़ी थैलीनुमा संरचना होती है। रूमिनेंट जो जुगाली करने वाले पशु है ना, इनमें छोटी आंत और बड़ी आंत के बीच में एक बड़ी थैली होती है, जहां कुछ बैक्टीरिया क्रिया करते हैं और सेलुलोस युक्त भोजन को पचा देते हैं। कुछ विशेष बैक्टीरिया पाए जाते हैं जुगाली करने वाले पशुओं में, रूमिनेंट में, जो सेलुलोस को पचा देते हैं। दूसरी ओर मनुष्य में सेलुलोस को पचाने वाले जीवाणु नहीं होते हैं या पचाने वाले एंजाइम नहीं होते हैं। मनुष्य में सेलुलोस पचाने वाले एंजाइम नहीं होते हैं, लेकिन रूमिनेंट या जुगाली करने वाले जो पशु हैं उनके अंदर होते हैं।
<coughs> प्रश्न नंबर आठ पर चलते हैं। क्या कारण हमें ग्लूकोज से ऊर्जा तुरंत प्राप्त होती है? जैसे हम हॉस्पिटल में जाते हैं, बीमार हैं तो डॉक्टर क्या करते हैं, हमें ग्लूकोज लगा देते हैं और ग्लूकोज से हमें तुरंत ऊर्जा मिल जाती है। उसका क्या कारण है? देखिए उत्तर इसका, ग्लूकोज एक सरल शर्करा है। सरल का मतलब बिल्कुल ही सीधी सादी शर्करा है जो पची हुई है। जब हम कार्बोहाइड्रेट का सेवन करते हैं तो ग्लूकोज के रूप में पचा पचा उसे पाचित किया जाता है और ग्लूकोज रक्त में आसानी से अवशोषित हो जाती है, वैसे ही शरीर को ऊर्जा प्रदान करती है। इसलिए जब ग्लूकोज सीधे लगा लिया जाता है तो इसे पचाने की आवश्यकता नहीं होती और इस प्रकार यह ऊर्जा को एक त्वरित स्रोत के रूप में कार्य करती है। तो इसका उत्तर आपको समझ में आ गया होगा। ग्लूकोज से सीधी ऊर्जा मिल जाती है, तुरंत ऊर्जा मिल जाती है, क्योंकि इसको पचाने की आवश्यकता नहीं होती है, शरीर इसे सीधी ऊर्जा प्राप्त कर लेता है। लेकिन जब हम कार्बोहाइड्रेट का सेवन करते हैं, कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट का सेवन करते हैं, तो ये पहले ग्लूकोज में बदलेगा, फिर इससे हमें ऊर्जा मिलती है, इसलिए इसमें टाइम लग जाता है। लेकिन अगर सीधा ग्लूकोज लोगे आप तो तुरंत आपके शरीर को ऊर्जा दे देगा, क्योंकि इसके पाचन की, इसे पचाने की आवश्यकता नहीं होती है, ये पहले ही पचा हुआ है। ठीक है। <coughs> अब नौवां प्रश्न देखिए, आहार नाल के कौन से भाग द्वारा निम्न क्रियाएं संपादित होती हैं? अब जो आहार नाल है उनके द्वारा जो निम्न क्रियाएं हैं, ये नीचे दी हुई क्रियाएं हैं, ये कौन कौन सा भाग करता है ये हम पढ़ेंगे। पहला है पचे भोजन का अवशोषण। पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? क्षुद्रांतर या छोटी आंत में। पहले का उत्तर क्या आ जाएगा? पचे हुए भोजन का अवशोषण क्षुद्रांतर या छोटी आंत में होता है। छोटी आंत में दीर्घ रोम होते हैं, हमने अब ऊपर पढ़ा था, अंगुली के समान प्रवर्धक होते हैं दीर्घ रोम, और ये पचे हुए भोजन के अवशोषण में सहायक हैं। दूसरा देखिए, भोजन को चबाना। भोजन कहाँ पर चबाते हैं? मुंह के द्वारा चबाते हैं। ठीक है। तीसरा देखिए, जीवाणु नष्ट करना। जीवाणु नष्ट कहाँ होते हैं? हमारे पेट के अंदर, जिसे हम क्या बोलते हैं? आमाशय बोलते हैं। विज्ञान की भाषा में पेट को क्या बोलते हैं? आमाशय बोला बोला जाता है। और आमाशय के अंदर कोई भी बाहर से जीवाणु आता है भोजन के साथ में, वो नष्ट हो जाता है, क्योंकि आमाशय में क्या छोड़ा जाता है? अम्ल स्रावित होता है, अम्ल छोड़ा जाता है जो जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। अगला देखिए, भोजन का संपूर्ण पाचन। भोजन का संपूर्ण पाचन कहाँ होता है? क्षुद्रांतर, छोटी आंत। इसका भी उत्तर क्या है? छोटी आंत। छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन हो जाता है क्षुद्रांतर के अंदर। अगला है मल का निर्माण। मल जो है या अपशिष्ट पदार्थ हैं उनका निर्माण कहाँ होता है? बृहदांतर, जिसे क्या बोलते हैं? बड़ी आंत बोलते हैं। बड़ी आंत में अपचित जो भोजन है वो इकट्ठा रहता है, वहाँ पर मल का निर्माण होता है।
अब अगले प्रश्न पर चलते हैं हम। दस का प्रश्न, मानव एवं अमीबा के पोषण में कोई एक समानता एवं अंतर बताइए। जो मानव है और अमीबा है, इसके पोषण में कोई एक समानता बतानी है और एक अंतर भी आपको बताना है। तो अभी पढ़ते हैं हम। अमीबा और मनुष्य दोनों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है उनके शरीर के विकास और रखरखाव के लिए, ठीक है। यह ऊर्जा उस भोजन से प्राप्त होती है जो वे खाते हैं। दोनों ही जीव हैं, अमीबा भी जीव है, मनुष्य भी जीव है, तो दोनों को भोजन की आवश्यकता होगी ना ऊर्जा प्राप्त करने के लिए। जो भोजन वे उपभोग करते हैं वह हमेशा एक जटिल रूप में होता है। जो ये भोजन खाते हैं वो जटिल रूप में खाते हैं, यानी कि वो पचा हुआ नहीं होता है, इसलिए वह सरल रूप में पाचन की प्रक्रिया द्वारा टूट जाता है। तो पहले उसका पाचन किया जाता है ना और सरल रूप में उसको तोड़ा जाता है, इसलिए वो दोनों जीव कैसे हैं, हेटेरोट्रोफ हैं। हेटेरोट्रोफ वो होते हैं जो दूसरे जीवों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। जैसे मनुष्य है, मनुष्य अपना भोजन खुद नहीं बना सकता ना, मनुष्य तो पेड़ पौधों से अपना भोजन प्राप्त करता है। जैसे फल खाते हैं, गेहूं खाते हैं, हमें पौधों से मिलते हैं, तो ये हेटेरोट्रोफ में आ जाता है। हेटेरोट्रोफ होते हैं विषमपोषी, विषमपोषी जो दूसरों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार अमीबा भी हेटेरोट्रोफ ही है। तो इनमें अंतर देखिए आप, मनुष्य में पाचन, मनुष्य के पास एक मुंह और एक जटिल पाचन तंत्र है। अमीबा में पाचन तंत्र और मुंह नहीं होते हैं, अनुपस्थित होते हैं। मनुष्य में तो पाचन तंत्र भी होता है और मुंह भी होता है, लेकिन अमीबा की संरचना तो इस प्रकार की होती है। अमीबा इतना छोटा होता है कि उसे हम देख भी नहीं सकते हैं, तो इसमें तो ना तो मुंह होता है और ना ही पाचन तंत्र होता है। एक अंतर हो गया। दूसरा अंतर क्या है, पाचन रस गुच्छेदार गुहा पेट और छोटी आंत में स्रावित होता है। मनुष्य में तो छोटी आंत भी होती है, पेट भी होता है और गुच्छेदार गुहा भी होती है। इनमें पाचन, जो पाचन रस है वो स्रावित होता है। लेकिन इसमें क्या करोगे, अमीबा में क्या होता है, पाचन रस खाद्य रिक्तिका में स्रावित होता है। जो खाद्य रिक्तिकाएँ बनती हैं ना, खाद्य रिक्तिकाएँ जहाँ भोजन का पाचन होता है, वहीं पर पाचक रस या पाचन रस होता है। ठीक है, ये समझ में आ गया। मनुष्य में पेट, छोटी आंत और गुहा के अंदर गुच्छेदार गुहा होती है, जो खाली जगह होती है शरीर के अंदर, वहाँ पर पाचन रस होता है। लेकिन अमीबा में खाद्य रिक्तिका में होता है, पाचन रस खाद्य रिक्तिका में होता है। ये दूसरा अंतर था। तीसरा अंतर देखिए, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन अलग अलग क्षेत्रों से अलग अलग क्षेत्रों में शुरू होता है। मनुष्य में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा का पाचन अलग अलग जगह पर होता है, लेकिन इसमें अमीबा में खाद्य रिक्तिका के अंदर ही सभी घटक पच जाते हैं। ठीक है, मनुष्य में तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन अलग अलग जगह पर होता है, लेकिन अमीबा में खाद्य रिक्तिका में एक ही जगह पर सभी का पाचन हो जाता है। ये इनमें क्या थे, अंतर थे। और समानताएं क्या थी? समानताएं ये थी कि दोनों ही जटिल भोजन लेते हैं और बाहर से भोजन लेते हैं। ये क्या थी इनमें? समानताएं थी, ठीक है ना। और दोनों ही भोजन का पाचन करती हैं, दोनों को भोजन की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न देखिए, कॉलम ए में दिए गए शब्दों का मिलान कॉलम बी से करना है। लाला ग्रंथि, लाला ग्रंथि क्या करती है? लार छोड़ती है ना, जिसे लाला रस बोलते हैं, लाला रस स्रावित करती है। आमाशय, आमाशय क्या करता है? आमाशय में तो अम्ल बाहर निकलता है, तो अम्ल का निर्मोचन होता है। यकृत, यकृत क्या करता है? यकृत तो पीत रस छोड़ता है ना, पीत रस का स्रावण करता है। मलाशय, मलाशय होता है बिना पचा हुआ भोजन वहाँ पर इकट्ठा होता है। <clears throat> बिना पचे हुए भोजन को मलाशय बोलते हैं। और ये मलाशय क्या करता है? इस बिना पचे हुए भोजन का भंडारण करता है। तो ये आपको ये अच्छी प्रकार से समझ में आ गए होंगे, आपको याद करने हैं। लाला ग्रंथि लार रस स्रावित, आमाशय अम्ल का निर्मोचन, यकृत पीत रस का स्रावण, मलाशय बिना पचे भोजन का भंडारण, और लास्ट में रह गया क्षुद्रांतर क्या करता है? भोजन का पूर्ण पाचन करता है। और बृहदांतर में जल का अवशोषण होता है। तो ये आपको अच्छी प्रकार से याद कर लेने हैं। क्षुद्रांतर छोटी आंत होती है जिसमें पाचन पूरा हो जाता है। बृहदांतर में मलाशय होता है और वहाँ से जल का अवशोषण भी हो जाता है। बड़ी आंत के अंदर जल का अवशोषण होता है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद बारह का प्रश्न देखिए, पाचन तंत्र का आरेख खींचना है, इसके नाम लिखने हैं। तो देखिए ये जो दिखाए हुए हैं ये यकृत है। यकृत जो है बड़ी ग्रंथि जो आपको दिखाई दे रही ना, इस प्रकार की जो शेप की जो यकृत दिखाई दे रहा है, ये यहाँ पर ये रहा, ये यकृत है, इसे लीवर बोलते हैं, ये सबसे बड़ी ग्रंथि है। और यकृत जो पीत रस छोड़ता है वो इसमें इकट्ठा हो जाता है पित्ताशय के अंदर। ये पित्ताशय दिखाया हुआ ना, इसके अंदर इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। देखिए ये लीवर है इस प्रकार की शेप का, ये पित्ताशय है ये वाला, जहाँ पर पीत रस इकट्ठा होता है लीवर के द्वारा जो छोड़ा जाता है। ये जो इस प्रकार की शेप का जो है ये वाला, ये आमाशय है, जिसे हम पेट भी बोलते हैं या आमाशय भी बोल देते हैं, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं तो एक ये ग्रंथि है, ये पत्ती के आकार की ग्रंथि है, इस प्रकार की ग्रंथि होती है, इस प्रकार की ग्रंथि होती है, ये दिखाई दे रही है आपको। इसे बोलते हैं अग्नाशय ग्रंथि। क्या बोलते हैं? अग्नाशय ग्रंथि। ये पाचन रस छोड़ती है। उसके बाद <clears throat> नीचे आते हैं तो ये देखो कुंडली कर्त दिखाई दे रही है ना, कुंडली कर्त जो नली दिखाई दे रही, ये छोटी आंत है जिसे क्षुद्रांतर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्षुद्रांतर। छोटी आंत की लंबाई काफ़ी ज़्यादा होती है, ये लगभग छः से सात मीटर की लंबी होती है, लगभग बीस फीट, बीस फुट इसकी लंबाई होती है। छोटी आंत की लंबाई, क्षुद्रांत्र की लंबाई कितनी होती है? बीस फुट के आसपास होती है। इसे छोटी इसलिए कहते हैं क्योंकि ये सिमटी हुई है, कुंडली के रूप में सिमटी हुई है। और ये जा बाहर जो मोटी दिखाई दे रही है ना मोटी आंत, इसे बृहदांत्र बोलते हैं। इसकी मोटाई ज़्यादा होती है बृहदांत्र की, लेकिन लंबाई इसकी कम ही होती है, डेढ़ मीटर होती है। लंबाई कितनी होती है? एक पॉइंट पाँच मीटर होती है। बड़ी आंत की लंबाई एक पॉइंट पाँच मीटर होती है, छोटी आंत की लंबाई छः से सात मीटर होती है। ठीक है, ये आपको याद रख लेना है। उसके बाद ये मलाशय है जहाँ पर भोजन, जो अपचित भोजन है वो इकट्ठा हो जाता है। और ये गुदा द्वार है, इससे हम अपचित भोजन को बाहर निकालते हैं। ये गुदा द्वार है। तो ये किसका चित्र है? मानव पाचन तंत्र का। ठीक है, इसमें याद रखना है ये यकृत है, यकृत पित्तरस छोड़ता है, वो पित्ताशय में इकट्ठा हो जाता है। यहाँ पर ये आमाशय है जो भोजन को इकट्ठा करता है, यहाँ पर अम्ल भी छोड़ा जाता है। ये अग्नाशय ग्रंथि है जो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के पाचन के लिए एंजाइम छोड़ती है। फिर भोजन छोटी आंत में आ जाता है क्षुद्रांत्र में, यहाँ पर भोजन का पूर्ण पाचन होता है और इसी के अंदर दीर्घरोम होते हैं जो भोजन को, पचे हुए भोजन को अवशोषित करते हैं। फिर जो बिना पचा हुआ भोजन है वो बड़ी आंत में चला जाएगा, वहाँ से जल का अवशोषण हो जाएगा। जल बड़ी आंत बृहदांत्र से सोख लिया जाता है और अपचित भोजन, अपचित भोजन यहाँ मलाशय में इकट्ठा होता है और गुदा के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। ये आमाशय है। ठीक है, ये आपको अच्छी प्रकार से इस डायग्राम को उतारना है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या है? क्या हम केवल हरी सब्जियां या घास का, घास का भोजन कर जीवन निर्वाह कर सकते हैं? क्या केवल हम हरी सब्जियां या घास खाकर ही जीवन निर्वाह कर सकते हैं क्या? देखिए उसका उत्तर क्या है, नहीं, हम नहीं कर सकते। हम केवल हरी सब्जियों और घास का भोजन कर जीवन निर्वाह नहीं कर सकते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि घास और हरी सब्जियों में सेलुलोस होता है। क्या होता है? घास और हरी सब्जियों में सेलुलोस होता है, जो कि एक तरह का कार्बोहाइड्रेट है जिसका बहुत से जंतु और मानव पाचन नहीं कर पाते हैं। केवल मनुष्य के आहारनाल में सेलुलोस का पाचन करने वाले जीवाणु अनुपस्थित हैं। तो ठीक है, हरी सब्जियां और घास का पाचन कर जीवन निर्वाह नहीं कर सकते हैं हम, मनुष्य नहीं कर सकता है, क्योंकि हरी सब्जियों या घास के अंदर सेलुलोस एंजाइम पाया जाता है। सेलुलोस एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट होता है जिसका पाचन मानव नहीं कर पाता है। मानव जिसका पाचन नहीं कर पाता है, इसका पाचन सिर्फ और सिर्फ जो जुगाली करने वाले पशु हैं, जिन्हें रूमिनेंट बोला जाता है, वो इसका पाचन कर सकते हैं, क्योंकि उनमें विशेष प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं जो इस सेलुलोस का पाचन कर सकते हैं। हम इसका पाचन नहीं कर सकते हैं, तो हम अकेले हरी सब्जियों और घास से अपना जीवन निर्वाह नहीं कर सकते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, सातवें पाठ के सभी प्रश्न उत्तर आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ गए होंगे। कोई प्रॉब्लम है, कोई समस्या है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे वीडियोज़ आपको कैसे लगते हैं ये भी आप ज़रूर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और एक बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आपको जो डेली हम वीडियो डाल रहे हैं उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।